ये BELLANZA PRESTIGE GROUP का 3BHK का लेआउट है, जिसमें आप देख सकते हैं जब आप यहाँ से एंटर करते हैं तो ये इसका पूरा एल शेप में इसका लिविंग डाइनिंग एरिया यहाँ से आपको मिलता है, ये देख सकते हैं। और यहाँ से ये पूरा का पूरा आपको एक ओपन डेक मिल जाता है। और ये एंट्री करते ही आपको किचन है, आगे तीनों बेडरूम का प्रोविज़न है। तो अभी मैं एक्चुअल आपको दिखाता हूँ कि किस टाइप का है। ये आप देखें 960 स्क्वायर फुट का, 960 इसका कारपेट एरिया है। तो अब एक्चुअल देखते हैं PRESTIGE GROUP BELLANZA का 3BHK। फिर आगे मैं आपको सिएस्टा का भी दिखाता हूँ। यहाँ से जब आप एंट्री करते हैं तो इसमें भी सेम कंसेप्ट है। स्टार्ट में आपको बड़ा सा किचन और वॉशिंग मशीन, कपड़े धोने और सुखाने के हिसाब से, वॉश और ड्राई करने के हिसाब से आपको एक एरिया मिल रहा है। ये आप देख सकते हैं कि कितना स्पेसियस आपको किचन मिलता है। इसके बाद देखते हैं आगे 3BHK किस टाइप का है। ये इन्होंने फ्लैट बनाया है, लेकिन स्पेस आपको इतना मिलेगा, भले आपको फ्लैट जो एक्चुअल मिलेगा वो तो रॉ फ्लैट मिलेगा, बट इंटीरियर का आप किस तरह से कर सकते हैं वो एक आइडिया देने के लिए इन्होंने ये डेमो फ्लैट बनाया है। ये इसका सोफ़ा और टीवी यूनिट का प्रॉपर अरेंजमेंट आप देख सकते हैं। और इसमें एक इन्होंने ये बड़ा सा बालकनी, बड़ा डेक दिया हुआ है। डेक लेटेस्ट भाषा में लोग ज़्यादा प्रोनाउंसिएशन कह रहे हैं, पहले तो बिग बालकनी या टेरेस सिंपल यूज़ करते थे वर्ड्स। ये आपको मैं विंडो के साइड से दिखा रहा हूँ पूरे हॉल का एरिया, लिविंग डाइनिंग का। आगे इसका तीनों बेडरूम देखते हैं किस टाइप का है। फिर मैं आपको लेके चलता हूँ राइट हैंड साइड से पूरा दिखाता हूँ कि किस टाइप का है। मैं ये जब आप लिविंग डाइनिंग से आगे आते हैं तो आपको कॉमन वॉशरूम, ये बहुत ही खूबसूरत फिनिशिंग इटालियन मार्बल और ब्यूटीफाइड टाइल्स में किया हुआ है। आपको लेफ्ट हैंड साइड पे बेसिन दिया हुआ है, राइट हैंड साइड पे बाथ एरिया दिया हुआ है और बीच में आपको टॉयलेट एरिया मिलता है। तो बहुत ही सेपरेट कंसेप्ट दिया हुआ है। अब मैं आपको राइट हैंड साइड से तीनों बेडरूम दिखाता हूँ। ये इसका फर्स्ट बेडरूम है। फर्स्ट इसका कॉमन बेडरूम है। तो common bedroom in the sense इसमें अटैच्ड वॉशरूम नहीं है। तो जनरली 3BHK के जो कंसेप्ट होते हैं ना, उसमें इसी टाइप का आपको मिलता है।
कि दो मास्टर बेडरूम मिलता है और एक कॉमन बेडरूम मिलता है। तो सिंपल उन्होंने वही सिस्टम रखा है यहाँ पे भी अपने प्रॉपर्टीज़ में। ये इनका छः बाई छः का बेड रखने के बाद और एक प्रॉपर कबर्ड बनाने के बाद आपको प्रॉपर स्पेशियस बेडरूम मिल रहा है, जिसमें आप इजीली मूवमेंट कर सकते हैं। साइड टेबल का भी जगह प्रॉपर आपको मिलता है। तो ये मैंने आपको कॉमन बेडरूम दिखाया। अभी चलते हैं इसका दूसरा दोनों बेडरूम देखते हैं किस टाइप का है राइट हैंड साइड से। ये इसका दूसरा बेडरूम है। दूसरा बेडरूम उससे काफ़ी बढ़िया स्पेशियस है। और ये मास्टर बेडरूम है, सामने वॉशरूम आपको दिख रहा है। मैं वॉशरूम दिखाता हूँ, पहले मैं बेड के साइड का स्पेस दिखा देता हूँ। एक छः बाई छः का बेड डालने के बाद आपको यहाँ से एक खूबसूरत चीज़ ये देखते हैं, बगल में ही आपको पूरे आपको हिल्स का, येऊर हिल्स का व्यू मिल रहा है, पहाड़ का व्यू मिल रहा है। और ये आप स्पेस बेडरूम का देख सकते हैं, सामने वार्डरोब का जगह है, कबर्ड का जगह है। और इसमें जो मास्टर बेडरूम का वॉशरूम है, ये आप मास्टर बेडरूम का वॉशरूम में सेम प्रोविज़न उन्होंने किया हुआ है जो अदर वॉशरूम में। राइट हैंड साइड पे वॉश बाथरूम, बीच में टॉयलेट कमोड और लेफ्ट हैंड साइड पे वॉश बेसिन। बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ इन्होंने डेवलपमेंट किया है। तो कंसेप्ट इनका बहुत ही खूबसूरत है। और 54 स्टोरी टावर, 30-40 प्लस एमिनिटीज़, सब चीज़ों में बहुत ही लग्जरियस तरीके से ये डेवलप कर रहे हैं। अभी मैं आपको इसका थर्ड बेडरूम दिखाता हूँ कि किस टाइप का है। तीसरा बेडरूम में एंट्री करते ही आपको फर्स्ट लेफ्ट हैंड साइड पे पहले वॉशरूम मिल जाता है। तीनों वॉशरूम की साइज बहुत ही बढ़िया दिया हुआ है। और इसके बाद मैं आपको मास्टर बेडरूम का स्पेस दिखा रहा हूँ। इसमें इन्होंने टीवी यूनिट बनाया है ऑलरेडी, जिसमें टीवी इंस्टॉल किया हुआ है यूनिट के अंदर ही। और ये इसका स्पेस, विंडो के साइड से कबर्ड का व्यू बहुत ही खूबसूरत। और जब 54 स्टोरी टावर है, चौवन माले की बिल्डिंग है, तो आप समझ ही सकते हैं कितना लग्जरी तरीके से ये बनाने वाले हैं। यहाँ से आपको बहुत ही नेचुरल वातावरण, थाना से थाना एरिया ही पूरा ऐसा है कि चारों तरफ खुला खुला रोड का प्लानिंग वगैरह बहुत खूबसूरत है। इसमें 10 माले तक, दसवें माले से आपको फर्स्ट रेसिडेंशियल टावर है, रेसिडेंशियल फ्लोर स्टार्ट हो रहा है, यानी कि सात माले का इसका पोडियम पार्किंग है।
और छः माले पे पोडियम पार्किंग है, सात आठ नौ इसका एम्यूनिटीज़ है तीन माले तक। उसके बाद आपको दसवें माले से पहला फ्लोर आपको स्टार्ट होता है PRESTIGE GROUP. ये तो मैंने 3BHK और टू एंड हाफ BHK आपको दिखाया, अभी 2BHK देखते हैं इसका किस टाइप का है।